किसान भाइयों, जहां अलवर राजस्थान का प्याज के अंदर गढ़ माना जाता है, खरीफ की प्याज के अंदर इतनी बम्पर पैदावार लेता है। और इस बार की बात करूं तो रिकॉर्ड तोड़ जो है प्याज लगाई गई थी अलवर के अंदर। और मैं अभी ताज़ा स्थिति में आपको बता रहा हूं तो अलवर के अंदर किसानों की जो प्याज है वो 80 परसेंट तक प्याज ख़त्म हो चुकी है, ख़राब हो चुकी है और किसान जो है खेत को जोतने के लिए मजबूर हो चुके हैं। तो वो 80 प्रतिशत तक प्याज खराब क्यों हुई? इस बार अलवर के किसानों ने कौन सी बहुत बड़ी गलती कर दी? क्या उनसे चूक हुई इस बार की प्याज के अंदर, जो कि प्याज पूरी तरह से बुरी तरह से खराब हो चुकी है? संपूर्ण विश्लेषण आपको दिया जाएगा। इसी संपूर्ण जानकारी के साथ मैं सतीश कुमार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Bharat Ki Shaan Hamare Kisan channel पर। तो दोस्तों, अलवर के किसानों में जहां शोक की लहर छाई हुई है, माथा पकड़ कर बैठे हैं, क्योंकि पिछले दो साल से किसानों को बहुत ही शानदार रेट मिल रहे थे, बम्पर पैदावार हो रही थी, किसान माला माल हो रहे थे। वहीं अलवर के किसानों ने इस बार हर साल का रिकॉर्ड तोड़ते हुए इस बार इतनी प्याज की बुआई की थी कि बात ही मत करो, हर साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया था और अलग-अलग सभी किसानों ने सपने संजोए बैठे थे। तो किसान भाइयों, प्याज लगाई, उसके बाद प्याज भी हमारी सही से लग गई, प्याज का हमारे जो जर्मिनेशन था वो भी बहुत ही शानदार हुआ, प्याज की ग्रोथ भी बहुत ही अच्छी तरह से चल रही थी। ये देखो आपके सामने खेत है, ये प्याज जो हमारी 20 से 25 दिन की लगाई हुई हो गई है। किसान भाइयों, तभी प्याजों पर एक ऐसा मंजर आकर गिरा कि प्याज की जो फसल है वो तहस नहस हो गई। तो किसान भाइयों, जहां पर मैं आपको पर बीघे के हिसाब से खर्चे की बात करूं, किसान भाइयों ने सत्तर हजार रुपये का हमारे एक बीघे का खर्चा बैठता है। वहीं किसानों ने कर्जा ले लेकर खेतों के अंदर प्याज लगाई थी, प्याज का बीज भी बहत्तर सौ रुपये क्विंटल तक बिक गया था। तो इतने महंगे भाव का बीज लेकर किसान भाइयों ने लगाया था। अब आप लगा सकते हैं कि पर बीघे के अंदर कितना खर्चा आया होगा। सब कुछ सही चल रहा था, बहुत ही अच्छा चल रहा था, लेकिन प्रभु परमात्मा के आगे किसी की नहीं चलती। इस साल क्या हुआ कि जिसने भी 10 अगस्त से और 15-16 अगस्त के बीच जो अगेती प्याज लगाई थी, अगेते भाव लेने के चक्कर में उसके अंदर जलेबी रोग इतना भयंकर आया कि वह कंट्रोल ही नहीं हो रहा है। क्योंकि अलवर के अंदर किसान भाइयों, मैं आपको बताऊं, 10 दिन हो गए लगातार बारिश होते हुए, खेत जो है वो हमारे पानी के लबालब भरे हुए। आपके सामने मैं खेत दिखा रहा हूँ किस प्रकार से खेतों की स्थिति है, कैसे ये प्याजों के अंदर देखो कैसी हालत हो गई है, जलेबी रोग लग गए हैं बुरी तरह। कितने ही किसानों से मिले खेतों के अंदर जा जाकर खेत देखे, ज़्यादातर खेतों की स्थिति ये है कि खेतों की जुताई की जाएगी। खेतों की जुताई करने की मजबूरी हो गई है किसान भाइयों को, मजबूरियों को जो है जोतना पड़ेगा, क्योंकि अगेती प्याज के अंदर पानी ज़्यादा गिरा, जिससे पानी से खेत के अंदर नमी लगातार बनी रही और प्याज के अंदर जो है प्याजों की जड़ गलने लग गई, प्याजों की फालर जो है ऊपर से वो पीली हो गई और पूरे एकदम जलेबी टाइप हो गया। और किसानों से जब बात की तो वो बोले कि हमने सारी दवाइयाँ डाल ली, खूब प्रयास कर लिए, लेकिन किसी भी दवाई का कोई असर ही नहीं हो रहा है खेतों के अंदर। 80 प्रतिशत तक जो है वो फसल हमारी खराब हो चुकी है। तो किसान भाइयों, फर्क कहाँ से पड़ेगा? क्योंकि किसान भाइयों, मैं आपको बताऊं, बरसात के अंदर बरसात ने बहुत ही बुरी स्थिति बना रखी है, गलत टाइम की बरसात हो। तो किसान भाइयों, प्याज के अंदर अभी भी बारिश हो रही है। अगर पाँच से सात दिन और अगर यही स्थिति हमारे यहाँ अलवर के अंदर बनी रही तो जो अलवर की प्याज जो बची है वो भी सौ प्रतिशत तक प्याज खराब हो जाएगी, क्योंकि बारिश जो है रुकने का नाम ही नहीं ले रही है। तो किसान भाइयों, अब मैं आपको बताता हूँ कि किसान भाइयों से चूक कहाँ हुई, क्योंकि जब किसान जब हम हर साल प्याज लगाते हैं तो उसका जो परफेक्ट टाइम होता है वो 25 से 31 अगस्त के बीच जो हम प्याज लगाते हैं वो हमारी प्याज बहुत ही शानदार पैदा होती है और हमको बहुत ही अच्छे उसके रेट मिलते हैं और बहुत ही अच्छी वो प्याज बैठती है। तो 15 अगस्त को अगेती भाव लेने के चक्कर में किसान भाइयों ने जल्दी प्याज को लगा दिया। अगर सही समय पर प्याज लगाते तो शायद आज प्याज की ये स्थिति अलवर के अंदर नहीं हुई होती। तो किसान भाइयों, जो हमारी प्याज जो बची हुई है उनको हमें सुबह शाम दोनों टाइम अच्छी तरह से देख के उनकी सार संभाल करके सही से उन प्याजों को हमें आगे अपने लेके जाना है। और अनेक प्रकार के मैं वीडियो लाता रहूँगा। बस आज मैं यही जानकारी आपके लिए लेकर आया था कि हमारे अलवर के अंदर प्याजों की क्या स्थिति हो गई है सभी किसान भाइयों को बताने के लिए। तो ये जानकारी मैं आज आपके लिए लेकर आया था। यदि मेरी जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में अगली जानकारी के साथ।